तो गाइस आज का ब्लॉग छोटे छोटे कुछ टिप्स से स्टार्ट कर रही हूँ, जो कि मॉर्निंग में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है। छोटी चीज़ें रहती हैं हेल्दी और आपको स्वस्थ बनाने में बहुत मदद करने वाली हैं और आपकी लाइफ में भी बहुत चेंजेस आएंगे। तो मैंने एक गिलास गर्म पानी सुबह सुबह लेती हूँ और इधर मैं रख दे रही हूँ चाय बनने के लिए। तो गर्म पानी में आप आंवले का जूस जो होता है, एक ढक्कन दो ढक्कन आप डेली सुबह लीजिए, सबसे पहले वही लीजिए, उसके बाद आप चाय पीजिए। और उसके बाद आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो वेट लॉस में आप ले सकते हो, जैसे जीरा है तो आप भिगा के रख दीजिए और उसका पानी सुबह सुबह पी लीजिए। और मेथी कर दीजिए, सौंफ कर भिगा दीजिए, भिगा के सारे एक साथ छान के आप पी लीजिए, बहुत अच्छा होता है। आप एकदम देखेंगे कि आपकी लाइफ में बहुत चेंजेस आएंगे। तो ये मैं सुबह सुबह ड्रिंक ज़रूर लेती हूँ। तो जो मॉर्निंग ड्रिंक बनाती हूँ उसमें बहुत लोग हैं शहद और नींबू लेते हैं। मैं शहद नींबू नहीं लेती हूँ क्योंकि अभी क्या है ना, ठंड भी आ गई है तो मेरा गला थोड़ा सा ना खारा खारा सा हो जाता है, इसलिए मैं अवॉइड करती हूँ। तो मैं जूस लेती हूँ एलो एलोवेरा का और आंवले का। एक ढक्कन आप ज़रूर लीजिए। इधर मैंने मेथी भिगा के रखा है, ये मैं आध हाफ पीऊँगी और हाफ अपने बालों पे स्प्रे करूँगी। तो इस तरीके से आप स्प्रे बॉटल में इसका पानी रख लीजिए और उसके बाद बालों में स्प्रे करिए। इतना शाइन करता है, इतना लाइट आता है आपके बाल में ना फ्रेंड्स, और एकदम सॉफ्ट सिल्की हो जाते हैं आपके बाल। आप कुछ दिन में देखोगे ना कि आपको खुद ही बिलीव नहीं होगा। आप एक हफ्ते करके ट्राई करना। तो मैं इसको डेली ही करने वाली हूँ। और आज नाश्ते में बना रही हूँ पोहा। तो देखिए matar ग्रीन अब मार्केट में आ ही गई है। तो इस तरीके से मैं सुबह सुबह ये हेल्दी चीज़ें लेना ज़्यादा पसंद करती हूँ। तला भुना कम खाइए, जितना इन सब।
Hey guys, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? सबको सबसे पहले गुड मॉर्निंग। और मैं भी बिल्कुल अच्छी हूँ, स्वस्थ हूँ और मस्त हूँ। तो ये ब्लॉग मैं स्टार्ट कर रही हूँ नाइन थर्टी से और मेरा बन गया है ब्रेकफास्ट। बच्चे जा चुके हैं और मैं हूँ आज घर में, आ, मतलब अकेले ही हूँ। ये चले गए हैं ऑफिस और बच्चे चले गए घर। तो बनाने का कुछ मन तो उतना कर नहीं रहा था, फिर भी बनाना तो था ही। तो मैंने सोचा कि चलो नाश्ता करती हूँ। तो मैंने आज नाश्ते में बनाया है, जैसा कि आप लोगों ने देखा ही होगा कि मैंने वो यमी यमी सा वो जो ठंडियों की याद इन सबसे और मतलब अच्छी हो जाती है यादें, वो है matar, पोहा और चाय। दोनों साथ में मिल जाए ना तो क्या बात है। मुझे बहुत अच्छा लगता है। और मैंने आज बड़े दिन के बाद पोहा बनाया। क्या था ना कि जब हम लोग घर पे रहते थे तो नए जो धान के जो पोहे बन के आते हैं ना नए नए वो रहते थे। पर अभी क्या है वो तो है नहीं, पर हम लोग मार्केट से ही लाते हैं। पर आ, बनाया है, मुझे खाने का भी मन कर रहा था तो मैं चलिए कर लेती हूँ ब्रेकफास्ट और उसके बाद फिर आप लोग भी आइए नाश्ते पे। <laughs> आप लोगों के बिना कैसे मेरा नाश्ता हो सकता है, तो आप लोग आ जाइए नाश्ता करिए। और मैं भी करती हूँ क्योंकि नाइन थर्टी हो गया, उसके बाद फिर काम करना रहेगा, तो वो मैं आपके आप लोगों से ब्लॉग में जो जो करूँगी शेयर करूँगी। और फिर आराध्या को लेने जाना रहेगा, तो आगे काम बहुत सारे हैं, तो चलिए कर लेती हूँ नाश्ता और पी लेती हूँ चाय। चाय के बिना तो ऐसा लगता है कि सुबह हुई ही नहीं है, और सुबह होती है तो बच्चों के ब्रेकफास्ट इन सब में तो पता ही नहीं चलता है। तो चलिए फाइनली करते
हाँ गाइस, ठंडियों में जो चाय रहती है ना अदरक वाली, उसका भी स्वाद एकदम गजब ही लगता है। आज चाय इतनी अच्छी बनी है, मतलब एकदम दिल खुश हो गया। और हाँ, इसके बाद मैं लगाऊंगी, मशीन लगाना है मुझे, कपड़े फोल्ड करने हैं, तो ये सब मैं करूँगी। और क्लीनिंग भी करनी है तो थोड़ी बहुत वो मैं क्लीनिंग करूँगी। और आज हेयर में लगाऊंगी मेथी भिगोई थी ना, तो वो मेथी को पीस के ग्राइंडर में और उसके बाद फिर वन बनाना उसमें ऐड करूँगी, तो वो मैं अपने बालों में लगा।
गाइस। तो फ्रेंड्स मैं अभी अभी जस्ट नहा के आ रही हूँ और कपड़े जस्ट पहने हैं, अभी कुछ क्रीम भी नहीं लगाया है फेस पे, ऐसे ही <clears throat> मैं आज ना बाल को वॉश किया था और मैंने ना कुछ सर पे अपने लगाया था हेयर मास्क, तो इसलिए मैंने वॉश किया। मैं आजकल दो तीन दिन मेरे मतलब रेगुलर ही हो जा रहे हैं, कुछ ना कुछ हेयर पे अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि हेयर ना थोड़े मुझे एकदम अजीब से हो गए थे मेरे हेयर, और ठंडी आ रही है तो थोड़ा सा ध्यान देना पड़ता है ज़्यादा, तो वो किया था मैंने। और अब मैं अपने ना हेयर को थोड़ा सा सुखा लेती हूँ।
तो फ्रेंड जैसी ठंडियाँ आना स्टार्ट हो जाती हैं ना मतलब हर तरफ़ से पता चलने लगता है कि भाई ठंडियाँ आ रही हैं, अटैक करने वाली हैं और आप अपने फेस का, अपने skin का ध्यान देना शुरू कर दीजिए। तो मैं बॉडी लोशन और जैसे वैसलीन है, आप रेगुलर अप्लाई करिए। बोरो प्लस है, उसको रखिए क्योंकि वो सब भी बहुत अच्छा होता है। बोरो प्लस तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। पैर हैं तो पैर में आप लोग ऑयल लगा के सोना स्टार्ट करिए। थोड़ा सा पहले ही मसाज कर लीजिए तो उससे पैर ना फटते नहीं हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो हमको ध्यान देना चाहिए। तो ठंडियाँ हमारे लिए बुरी नहीं है, ठंडियाँ बहुत ही अच्छी लगने लगेंगी आप लोगों को।
बताती हूँ, आती हूँ थोड़ी देर से। तो फ्रेंड्स मैं पूजा करके आ गई हूँ और मैं थोड़ा सा कर रही हूँ कॉम, क्योंकि मेरे हेयर ना अच्छे से सूख जाएँगे। कॉम कर लेती हूँ तो अच्छा रहता है। बहुत ज़्यादा मेरे हेयर आज तो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट लग रहे हैं, सॉफ्ट। ये देखिए मक्खन की तरह। मैं आप लोगों से शेयर करूँगी, पहले मैं खुद दो तीन दिन कर लूँ तब। तो फ्रेंड्स जैसा कि अभी ठंड आ गई है और हमें चीज़ें हेल्दी खानी चाहिए और हमें ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि क्या होता है ना कि ठंडियों के दिन में आप लोगों ने देखा होगा कि क्या होता है ना कि बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो जाते होने लगते हैं, बहुत ही ज़्यादा हमारे जो हेयर में ना डैंड्रफ हो जाती है, ये सब चीज़ें हो जाती हैं और चेहरे रूखे बेजान। तो मैं कई सारी चीज़ें अप्लाई कर रही हूँ, थ्री डेज़ हुई हैं, वन वीक तक मैं करूँगी अप्लाई वैसे ही रेगुलर। अगर फ़र्क दिखता है तो मैं भी आप लोगों से शेयर करूँगी, पर पहले कर लूँगी। और ये देखिए मैंने ये लड्डू बनाया है क्योंकि ठंडियों में लड्डू बहुत अच्छा होता है, तो ये मैंने बनाया है और हाफ थोड़ा सा मैंने खाया, बड़ा टेस्टी लगता है मुझे। तो मैंने इस टाइप के जैसे लड्डू है तो आप लोग बना लीजिए, बना के रखिए, तो बहुत ही अच्छा होता है, हेल्दी भी होता है, ड्राई फ्रूट इसमें रहता है। इसमें आ, आप अलसी डाल दीजिए, इसमें हल्दी, सौंठ और गुड़ डालिए, तो काफ़ी चीज़ें जैसे होता है ना, मखाने वखाने डाल दीजिए, तो हेल्दी का हेल्दी और अच्छा भी होता है। तो ख़ास करके ठंडियों में ऐसे लड्डू ज़रूर बना के रखिए। मैंने क्या किया ना, बहुत ज़्यादा बड़े बड़े से बना दिए हैं, इतना बड़ा नहीं, छोटे छोटे बनाइए तो क्या होगा ना कि थोड़ा सा भी बनाएंगे तो ज़्यादा दिन चलेगा। और मैं बनाने का मेरे पास टाइम नहीं था तो मैंने बड़े बड़े से बना दिए हैं।
पर मैं सोच रही हूँ कि अब नेक्स्ट बनाऊँगी तो छोटे बनाऊँगी, क्योंकि वन या मतलब एक लड्डू इतना बड़ा है कि आप कम से कम थ्री डेज़ खाइए मतलब इसमें तीन लड्डू बन जाते हैं। तो इसी हिसाब से आप लोग बना के एक लीजिए नाश्ते के साथ, और <clears throat> नाश्ते के साथ इसको एक लड्डू ले लीजिए और दूध ले लीजिए, सौंठ खूब ज़्यादा डालिए, हल्दी ज़्यादा डालिए, ये सब चीज़ें करिए तो हेल्दी का हेल्दी फिट भी रहेंगे और बाल उल में भी थोड़ी सी जान आ जाएगी, हेयर फॉल भी रुकेगा और आपके जो बोन्स होते हैं वो स्ट्रांग होंगे। तो मैं चल रही हूँ ना, खाना मुझे आज कुछ इतना बनाने का मन नहीं कर रहा है, मैं नहीं बनाने वाली हूँ, ओट्स बनाऊँगी जब बेटी को लेके आऊँगी तब ओट्स, क्योंकि ओट्स वो गरम गरम ही खाती है। आरू को आप लोग जानते हो खाने में कितनी नौटंकी करती है। तो बेटे को लेके आती हूँ, फिर मैं आप लोगों से कनेक्ट होती हूँ।
तो फ्रेंड्स बेटी को लेके आ गई थी और बनाया था मैंने ओट्स, आरू को खिलाया और उसके बाद थोड़ा सा मैंने खाया, मैंने ज़्यादा नहीं खाया। और उसके बाद मैं चले गई थी, थोड़ा सा मुझे तैयार होना था, मेकअप करवाना था, तो मैं यहाँ पे आ गई थी और मैं करवा रही हूँ मेकअप। आज आई मेकअप मुझे मन था मेरे ड्रेस के कलर का हो जाए, तो वो मैंने किया। और खाना मैंने थोड़ा बहुत प्रणव के लिए भी बनाना है, क्योंकि प्रणव के लिए तो बनाना पड़ेगा। और क्या था ना कि सुबह सुबह तो मैं कुछ बनाई भी नहीं थी, कल पराठा ही बना के वेजिटेबल पराठा दे दी थी, तो इसलिए मुझे बनाना था। तो मैं शाम को सब्ज़ी बनाऊंगी और राइस और दाल, क्योंकि दाल ज़रूरी है, तो वो मैं प्रणव को बना के रख दी हूँ। दाल जब वो आएगा तो फ्राई करूँगी। और यहाँ पे मैं करवा रही थी मेकअप, और आप लोग ब्लॉग में बने रहो, लास्ट लुक देखना कि कैसा आता है। वैसे मुझे अच्छा लग रहा था <clears throat> और मुझे वीडियोस भी बनाने थे, शूट करने थे, तो वो सब मैंने इसीलिए बनाया, आ, मतलब मेकअप करवाया कि मुझे वीडियो शूट करना था। और आप लोगों के काफ़ी सारे जो लोग थे कि मैम मेकअप आप जब करवाइएगा तो वो ब्लॉग, मेकअप ब्लॉग शेयर करिएगा, फेशियल ब्लॉग शेयर करिएगा, आप लोगों के रिक्वेस्ट आते रहते हैं, तो <clears throat> मैं नहीं कर पाती हूँ। लेकिन आज मैं जब करवाने गई ना तो मुझे याद आया, तो मैंने बोला कि नहीं मैं ब्लॉग स्टार्ट कर लेती हूँ और मैं आप लोगों से ज़रूर शेयर करूँगी। और नेक्स्ट जब जाऊँगी तो फेशियल करवाऊँगी तो वो भी मैं याद से ब्लॉग बना लूँगी। एक्चुअली जाते हैं तो करवा लेते हैं, याद ही नहीं रहता है, तो इस वजह से कभी आप लोगों से शेयर नहीं कर पाए। तो आज मैंने ये अपना मेकअप जो ब्लॉग है शेयर कर रही हूँ, तो प्लीज़ आप लोग लाइक कमेंट ज़रूर करिएगा और प्लीज़ चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि आप लोगों के रिक्वेस्ट पे ही मैं वीडियो बना रही हूँ। और क्योंकि मैंने कराया तो कई बार है, कराती रहती हूँ, कुछ भी रहता है तो, बट मैं शेयर नहीं कर पा रही थी। लेकिन आज मैंने प्रॉपर इसीलिए ब्लॉग बनाया कि मैं आप लोगों से शेयर करूँगी। अगर आप लोग हाँ चाहते हो देखना तो मैं ज़रूर शेयर करूँगी। तो ये देखिए मेरा लुक, और कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, ये ब्लॉग को करूँगी यहीं पे एंड, क्योंकि ब्लॉग बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा और मैं नहीं चाहती हूँ कि आप लोग बोर हो। तो नेक्स्ट ब्लॉग में आगे का आप लोग देखिएगा, बहुत ही मज़े आएंगे। तब तक के लिए बाय बाय।